वो कह रहे विकास के मुद्दे के बाद छोड़ के अडानी के मुद्दे पकड़े हुए हैं।
नहीं, अडानी के मुद्दे क्यों पकड़े हैं? और अब ये जो फैसला हुआ है, कोर्ट का फैसला, जो एक्सट्रीम सज़ा होती है, दो साल के लिए बार कर देना, फिर छः साल के लिए बार कर देना, इसका मतलब आप नहीं चाहते हैं Rahul Gandhi जी लोकसभा कांग्रेस दोनों फ्रंट पर लड़ेगी।
हम्म, हम्म।
हम इस मुद्दे को जनता के बीच में ले जाएंगे और जनता इन चीज़ों को समझ लेगी कि ऐसा क्यों हो रहा है।
क्या चौबीस में Rahul Gandhi जी उम्मीद है जब वापस जो है चुन के जाएंगे, पीएम बनेंगे?
अब देखते जाएंगे क्या होता है।
हम्म,
Rahul Gandhi इन चीज़ों से थोड़ी घबराने वाले हैं या डरने वाले हैं।
हम्म, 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 हम्म।
Rahul Gandhi जी सच की लड़ाई लड़ रहे हैं। सच प्रताड़ित हो सकता है, पराजित नहीं।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi को लेकर के जिस प्रकार से ये बातें सामने आई, जो उनकी जो लोकसभा का मेंबरशिप है वो रद्द कर दिया गया है और ऐसे में कांग्रेसी जो है लगातार गुस्से में है और उसके बाद कई जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, लोकसभा हो या फिर राज्यसभा हो, तमाम लोगों ने प्रोटेस्ट भी किया है, तमाम लोगों ने गिरफ्तारियां भी दी है। उसी क्रम में पटना में जो भी कांग्रेसी के नेता हैं वो भी लगातार जो है अपनी आक्रोश जाहिर कर रहे हैं। उनका भी जो है, जो है मतलब पीड़ा है, हम जानना चाहेंगे। हमारे साथ Prem Chandra Mishra जी हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ जो है नेता हैं, हम उनसे बात करेंगे। प्रेमचंद जी, कैसे देखते हैं, क्योंकि Rahul Gandhi जी का जिस प्रकार से यात्रा हुआ था भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा को काफ़ी सारी जो है लोगों ने सराहना भी किया था और कई जगह यात्राओं को जो भीड़ सामने आ रही थी सोशल मीडिया के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, उसमें ये देखा जा रहा था जो Rahul Gandhi जी की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है। लेकिन क्या आपको नहीं लग रहा है जो एक वर्ड के कारण या फिर यूँ कह लें जो एक वक्तव्य के कारण आज ये मुश्किलें बढ़ गई है और कांग्रेस की जो कमान जिसके पास जाने वाली थी या फिर यूँ कह लें जो कांग्रेस की जिसके बारे में आप लोग कहते हैं हमारे Rahul Gandhi जी प्राइम मिनिस्टर बनेंगे और उन पर ही कहीं ना कहीं यह उनकी मेंबरशिप जाना, कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, जब सरकार पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर काम करती है
जी।
और विपक्ष की आवाज़ को, खासकर Rahul Gandhi जी की आवाज़ को दबाने की कोशिश लगातार हो रही है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम लोग को आरंभ से इस बात की आशंका थी कि यह सरकार खुद के बनाए हुए नियमों को भी तोड़ेगी और कुछ ऐसा कदम उठाएगी जिससे Rahul Gandhi के ऊपर प्रहार किया जा सके।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन इस मामले में जो हथकंडे अपनाए गए हैं सरकारी एजेंसियों के द्वारा, वो ये साबित करता है कि आप सच की लड़ाई जब भी उठाएंगे, आगे बढ़ेंगे तो आपको परेशान किया जाएगा।
हम्म। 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 क्या आप ये मानते हैं प्रेमचंद जी, जिस प्रकार से अडानी को लेकर के लगातार आपके नेता सवाल उठा रहे थे लोकसभा में, आपके सदस्य जो है, आपके पार्टी के सदस्य जो हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे थे और BJP की तरफ से ये कहा जा रहा था जो लंदन में जो बातें कही गई है उसके लिए माफ़ी मांगे और अडानी के मसले को छोड़ के जो उन्होंने भारत की जो है बेइज्जती की, ये बातें सामने आ रही थी। लेकिन अब कांग्रेस क्या करेगी, सवाल ऐसे में ये उठता है। अगर आप लोग इसे अभियान मानते हैं तो अगर आप लोग अपने नेता के बताए गए दिशा पर चलते हैं तो आखिर तो आखिरकार अब तो नेता शिकंजे में, अगर BJP की माने तो वो कह रही है जो, आ, जो आ, भाई जो भी व्यक्ति हमारे देश के सम्मानित है आप उन्हें चोर कैसे कह सकते हैं? ये तो कहना, ये तो इसका तो लीगल लॉ है।
उन्होंने किनको चोर कहा है?
उन्होंने बताया था सारे मोदी चोर है ऐसे करके।
पब्लिक पब्लिक मीटिंग में बोलने में के क्रम में कई बार नेता लोग कुछ एग्जाम्पल रखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने दो चार नाम गिनाए जिन्होंने मिलकर लगभग तीस लाख करोड़ रुपए
हम्म
देश का लेके बाहर चले गए।
हम्म
उनको वापस लाने का कोई काम नहीं हुआ।
हम्म
और संजोग से उनका टाइटल मिल रहा होगा, सरनेम मिल रहा होगा, तो कुछ लोगों को लगा ये हमारे ऊपर बोल रहा है।
हम्म
पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट है
हम्म
सरकार में बैठे लोग जब अपने मित्रों को फ़ायदा पहुंचाते हैं और आउट ऑफ द वे जाके पहुंचाते हैं, तब ऐसी घटनाएं होती हैं, तब ऐसे मामले सामने आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
Rahul Gandhi जी को आप लोकसभा में बोलने नहीं दे रहे हैं, लोकसभा चल नहीं पा रहा, ठप है कार्रवाई।
हम्म हम्म।
मैं लोकसभा में नहीं बोलने देंगे, लोकसभा के बाहर बोलेंगे।
नहीं, वो कह रहे विकास के मुद्दे की बात छोड़ के अडानी के मुद्दे पकड़े हुए हैं।
नहीं, अडानी के मुद्दे क्यों पकड़े हैं?
हम्म
आखिर प्रधानमंत्री किसी देश के दौरे पर जाते हैं तो आपके साथ कोई व्यापारिक संगठन का नेता, कोई व्यापारी ही क्यों जाता है, कोई उद्योगपति ही क्यों जाता है?
हम्म हम्म हम्म
और उसको जाए उस पर किसी को आपत्ति नहीं, उसके बाद उसी व्यक्ति को यहाँ बड़ा करार मिल जाता है, ठेका मिल जाता है, तो सवाल तो उठेगा।
हम्म
तो ये सवाल उठाना, भाई आपका उसके साथ क्या संबंध है, क्या जवाब देना चाहिए। आप जवाब नहीं देते हैं। कांग्रेस ने ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी से जांच की मांग की, जिसमें सभी दलों के सांसद होते हैं, आपने उसकी भी बात नहीं मानी।
हम्म हम्म
तो आप बात मानते नहीं हैं, जेन्युइन बात नहीं मान रहे हैं और किसी खास व्यक्ति को लगातार फायदा पहुंचा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
इन बातों का असर आम जनता पर पड़ रहा है। और अब ये जो फैसला हुआ है, कोर्ट का फैसला, जो एक्सट्रीम सज़ा होती है, दो साल के लिए बार कर देना, फिर छः साल के लिए बार कर देना, इसका मतलब आप नहीं चाहते हैं Rahul Gandhi जी लोकसभा में बैठे, ये इंटेंशन तो साफ हो गया। अरे लोकतंत्र है, देर सवेर में फिर आके बैठेंगे।
क्या लग रहा है अब आप लोग प्रेमचंद जी क्या करेंगे? मेरा सवाल यह है जो कि
देखिए ये ये कानूनी और राजनीतिक दोनों लड़ाई है।
हम्म हम्म
कांग्रेस दोनों फ्रंट पर लड़ेगी।
हम्म हम्म।
हम इस मुद्दे को जनता के बीच में ले जाएंगे और जनता इन चीज़ों को समझ लेगी कि ऐसा क्यों हो रहा है।
अच्छा, न्यायालय न्यायालय न्याय संगत में क्या करेंगे? क्योंकि ये फैसला सूरत से आया है, तो अब आप लोग की स्टैंड क्या होगा, स्ट्रेटजी क्या होगी कांग्रेस की?
ऊपरी अदालत में जाएंगे, जो हर व्यक्ति को अधिकार होता है।
हम्म। क्या 24 में Rahul Gandhi जी उम्मीद है जब वापस जो है चुन के जाएंगे, पीएम बनेंगे?
अब देखते जाएंगे क्या होता है।
हम्म।
Rahul Gandhi इन चीज़ों से थोड़ी घबराने वाले हैं या डरने वाले हैं।
हम्म।
Rahul Gandhi जी सच की लड़ाई लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
सच प्रताड़ित हो सकता है, पराजित नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जीत हमेशा सत्य की ही होती है।
हम्म, हम्म।
आप हथकंडे अपना के फैसला करवा लेते हैं, केंद्रीय एजेंसियों को दबाव डाल के उसे उल्टे सीधे काम करवाते हैं, विपक्ष के नेताओं पर जांच बैठवा देते हैं।
हम्म, हम्म।
तो आम जनता तो आखिर समझ रही है कि आपकी विफलताओं को जो नेता उजागर कर रहा है, संसद में भी और संसद के बाहर भी, आप उसे ही क्यों टारगेट करते हैं? तो अगर कोई आपको अप्रिय लगेगा तो आप उसके सवाल का जवाब नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
ये डेमोक्रेसी भैया, इस देश की जनता के भावनाओं को समझना चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, वहाँ पर तो कई मेंबर जो हैं गिरफ्तारियाँ उनकी हुई है। अब सोमवार से जो बिहार में चलेगा हाउस, आप लोग कैसे इस हाउस में किस तरह से मांग रखेंगे
नहीं, हाउस से मैं मांग रखने का ये ये विधानसभा विधान परिषद का इशू नहीं है जहाँ इन बातों को रखा जाए।
या या फिर सड़कों पर कैसे उतरेंगे? हम्म। हम्म।
लेकिन सोमवार को हम लोग पटना में बड़ा प्रदर्शन आयोजित करने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमारा कार्यक्रम उस स्तर पे भी होगा और जो पार्टी के नेता लोग हैं केंद्रीय स्तर के, वो आज बैठक भी अभी कर रहे हैं दिल्ली में, वो लोग तय करेंगे स्ट्रेटजी।
हम्म। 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 आप लोग लड़ने के तैयार हैं?
निश्चित, राजनीतिक तौर पे भी, कानूनी तौर पे भी।
हम्म। अच्छा, एक सवाल और प्रेम, प्रेम जी, BJP के लोगों का ये कहना है जो Rahul Gandhi जी जो है सम्मानित पद पे बैठे हुए लोगों की इज्जत नहीं करते हैं, और ये बातें भी आज चर्चाएं हुई है जो, आ, जो पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी थे उनके साथ कोई अध्यादेश को लेकर ये की गई, जो उन्होंने अध्यादेश का भी आ, जो है मतलब इज्जत नहीं की थी, उन्होंने भी फाड़ दिया था अध्यादेश को, तो उनके ऐसा जो है उनके जहन में रहता है जो सामान्य जो व्यक्ति हैं उनको इज्जत नहीं करते हैं। आप इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, BJP की खासियत होती है कुछ भी बोलती है, मुद्दों से लोगों को ध्यान भटकाती है, ये उसके कार्य करने का तरीका है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हम इन चीज़ों से इंटरेस्टेड नहीं है। हमारा इंटरेस्ट नहीं है कि आप जेपीसी बैठाकर जांच कराइए कि क्या मामला था, कहाँ कहाँ अडानी जी को या अन्य लोगों को आपने मदद की
हम्म। आप लोग इस मुद्दे को छोड़ने वाले नहीं हैं, चाहे
ना ना ये ये मुद्दा तो बन गया, अब तो और बड़ा मुद्दा बन गया ये।
बड़ा मुद्दा बन गया।
इसी मुद्दा पर आगे की देश की राजनीति होगी, उसकी दिशा भी तय करेगी और आम जनता समझ रही है।
हम्म।
किसी नेता को बार बार प्रताड़ित करना, लगातार प्रताड़ित करना, ऐसे भारत का उदाहरण कई है। जब भी ऐसा किया गया है आम जनता उस नेता के साथ न्याय करती है।
तो आपके राहुल जी मजबूती से उभरेंगे।
हमें उम्मीद है Rahul Gandhi, बिल्कुल Rahul Gandhi जी के साथ देश की जनता खड़ी है और आने वाले समय आप देखेंगे Rahul Gandhi और बड़ी ताकत के रूप में आएंगे और देश का नेतृत्व करेंगे।
चलिए, तो ये हमारे साथ वरिष्ठ लीडर Prem Chandra Mishra जी थे जो हमसे बात कर रहे थे। इनका कहना है जिस तरह की बातें होंगी तो देश में हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं। लगातार अगर सदन में आ, कोई व्यक्ति को प्रवेश से रोका जाए तो सड़क खुला है उनके लिए। लगातार जो है प्रदर्शन ये लोगों का, कांग्रेस जो भी है, बिहार कांग्रेस या फिर यूं कह लें जो देश स्तर पर जो है प्रदर्शन इसके लिए लगातार जारी किया जाएगा और सवाल भी पूछे जाएंगे, सवाल पूछना बंद नहीं होगा। सहयोगी विशु के साथ अंशु झा, IVTV Patna.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।